हेलो या गाइस तो कैसे हैं आप सभी वेलकम बैक तो लर्निंग वेजा सारी वीडिव चैनल गाइस आज की इस वीडियो में जैसे कि आप देख रखते हैं कुछ इस तरह खतरनाक एडिटिंग हम करने वाले हैं वो भी वन क्लिक में और इस एडिटिंग में हम यूज करने वाले हैं लाइट रूम का प्रिसेट जो की मैठ ब्लेक है और इसके लिए आपको लाइट रूम एप का जोड़त पढ़ने वाला है तो अगर आपके मोबैल में लाइट रूम एप नहीं है तो आप डाउनलोड कर स सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस लाइट रूम प्रिसेट को कैसे यूज करना है तो जैसे कि आप देख सकते हैं और उसके बाद आपको बताऊंगा कि इस लाइट रूम प्रिसेट को आप कहां से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं ठीक गईस तो आपको आखरी तक देख चाहिए और बाद में आप कमेंड में यह मत बोलिएगा कि समझ नहीं आया ठीक है तो सबसे पहले लाइटरूम प्रिसेट को एट कर दीजिए लाइटरूम में फिर इसके बाद जैसे कि यह नॉर्मल फोटो है इसको हम एट कर लेते हैं लाइटरूम एप में तो लाइटरूम तो हम जाएंगे लाइटरूम एप में तो यहां पर हमारा एड़ फोटोस आप लाइटरूम ओपन हो रहा है तो इसके बाद जाना है और फिर जाना है लाइटरूम के प्रिसेट में जो कि यहां पर आप देख सकते हैं इस लाइटरूम प्रिसेट यहां पर ओपन हो चुका वो सारे copy हो चुके है settings copied तो इसके बाद हमें आपने normal photo को open करना है और normal photo open करने के बाद उसी step को follow करना है इस बार हम open करेंगे options यहां पे और यहां पे नीचे आपको दिखेगा paste settings का option उस पे click कर देना है जैसे ही आप करेंगे paste setting आपका जो lightroom preset है वो आपके normal photo में add हो जाएगा यहां पे हमारे photo में आ चुका है effect लेकिन अगर आपके photo में जैसे की photo में हो रहा है lighting जो है वो बहुत ही low हो गया है तो आपके photo में ऐसा हो सकता है तो आपको जाना है इस वाले option में जिसको मैंने select किया है और उसके बाद इसको minus कर देना है meet point को ठीक है guys meet point को थोड़ा minus कर देना है तो देखें यहां पे चेहरे में light आ चुका है ठीक guys तो हमारा photo one click में ready हो गया है लेकिन guys यहां पर अगर आप चाहें तो और भी edit कर सकते हैं जैसे के मैं आप brightness, shadow, highlight यह सब अपने photo की साथ से adjust कर सकते हैं ताकि और भी अच्छा दिखे अपना photo ठीक है तो photo और भी awesome दिखने लगा है यहां पर ठीक है तो इस तरह से आपको भी adjust कर लेना है guys और comment में यह मत बोलना की चार-पाँच मिनट का वीडियो क्यों बनाया हो कि मैं पिछले वीडियो में ही बताया था कि guys जैसे कि बहुत लोग को पता होता है कि preset क्या होता है और बहुत लोग को नहीं बता होता है तो कैसे यह उच करते हैं यह बताने के लिए चार-पाँच मिनट का वीडियो बनाना तो ब्रावजर में सर्च करना है editingmaterial.com और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं तो यहां पे editingmaterial.com उपन हो रहा है और editingmaterial.com उपन और आपको नीचे आ जाना है और यहां पर आपको दिख जाएगा और नीचे आ जाना है जैसे कि आप देख सकते हैं और नीचे मैंने यहां पर एक button दिया है download का इस पर क्लिक करना है इस पर long press कीजिए long press करने के बाद open in new tab कर दीजेगा इस ठीक है open in new tab करना है आपको और फिर जैसे कि देख सकते हैं यह हमारा Lightroom Preset और फिर यह डाउनलोड का symbol दीख रहा है उसपे क्लिक करना है और अपना Google Drive का account सरेट कर लेना है नीचे आजाना है और यहां पर डाउनलोड का अप्शन दीखेगा उसपे क्लिक करके डाउनलोड आफाने से कर सकते हैं ठीग आइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना यार सब्सक्राइबर के बेल आइकन जरूर दबा दीजिए अगर तो अगली वीडियो में